कहानी शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात सुन लीजिए कि आप कभी भी शनिदेव का नाम सुनकर घबराएंगे नहीं। जो मन में डाउट आ जाता है ना कि अगर शनिदेव की बात हो रही है तो अरे रे बाबा इनकी नज़र से तो ऐसा कुछ नहीं होता, हर किसी पर दृष्टि आती है, ठीक है। लेकिन जितनी जल्दी महादेव प्रसन्न हो जाते हैं ना, उतनी जल्दी शनिदेव भी प्रसन्न हो जाते हैं। और कहा जाता है कि अगर शनि की दृष्टि आपकी तरफ अच्छी आ गई ना तो आप मिट्टी छुएंगे सोना हो जाएगी। ये वो वक्त होता है जब इंसान कहीं से कहीं पहुंच जाता है, जब शनिदेव साथ देते हैं। खैर, अभी सारी बात यहीं बता दूंगा तो कहानी में क्या बताऊंगा आपको। अगर आप पहली बार आए तो चलो मैं अपनी तरीके से शुरू करता हूं। नमस्कार, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आपका स्वागत है आपके खुद के YouTube channel पर जिसका नाम है chacha ke facts. मेरा नाम नितिन है। मैं यहां से फैक्ट्स, ईश्वर से जुड़े चमत्कार, रोचक पौराणिक कथाएं और तीसरी शक्ति के प्रकोप के बारे में बात करता हूं कहानी के माध्यम से। अगर आप पहली बार आए हो तो प्लीज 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 पूरी कहानी सुनिएगा। अगर आपको लगता है कि आपका टाइम अच्छा बीता, वेस्ट नहीं हुआ, तो प्लीज लाइक करिएगा। आपके एक लाइक से पूरी मेहनत वसूल हो जाती है। आप अगर सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। बाकी चैनल का इंट्रो उसके बाद मैं शुरू करता हूं। और हाँ, आपके मन से ये वाली दुविधा आज मैं दूर कर दूंगा। बहुत लोगों के सवाल हैं कि कभी भी हम तीसरी शक्ति के इर्द गिर्द होते हैं या हम ऐसी परिस्थिति में फंस जाते हैं तो सिर्फ हमें बालाजी ही बाहर ला सकते हैं। शनिदेव को आप कैसे भूल सकते हो? इस कहानी में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। पहला इंट्रो फिर शुरू करता हूं। जय शनिदेव। आज की कहानी फरीदाबाद से है। नाम इनका दिनेश है और ये अपनी फील्ड के किंग है। फील्ड क्या है? लकड़ी का व्यापार। सोफे वगैरह, फर्नीचर वगैरह बनाते हैं, बेचते हैं। और ऐसा नहीं कि एक आध फर्नीचर बनाते हैं या एक आध सोफा बनाते हैं, ये बहुत बहुत बड़े विक्रेता हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। अपनी फील्ड के किंग बोलने का मतलब ये है कि अपने स्टेट में, या ये भी कह सकते हैं कि स्टेट से बाहर भी इनका बहुत ज़बरदस्त काम है, लेकिन पैर ज़मीन पर है इनके। ध्यान से सुनिएगा, आपके भी आसपास कोई ना कोई ऐसी मार्केट ज़रूर होगी जहां पर आप ये बात मानते हैं कि यहाँ पैसे वालों की दुकानें हैं, यानी सब रईस हैं, सबके पास पैसा है, जिनकी भी इस मार्केट में दुकान है वो पैसे वाला है। आपके भी आसपास कुछ ऐसा एरिया ज़रूर होगा, ठीक है।
अब इनका ये जो शोरूम है ऐसी जगह पर है जहां पर इतनी सी दुकान की भी बहुत ज़बरदस्त वैल्यू है और इनका शोरूम तो इतना बड़ा है, अच्छा पैसा है इन लोगों के पास। और ये जो हैं ये अपनी मार्केट में बहुत ही सज्जन और बहुत ही निराले किस्म के इंसान हैं। निराले इसलिए कि कभी भी कहीं भी कोई भी लंगर करता है, कोई भी प्रसाद बनवाता है, किसी को भंडारा करना होता है तो ये सबसे आगे पहुंच जाते हैं और उनसे कहते हैं कि देखिए भंडारा में सब कुछ आपका, पैसा मेरा, मुझे बस ये मान लीजिए थोड़ा शरीर से मैं भारी हूं तो मैं शारीरिक मदद नहीं कर पाऊंगा कि भंडारा खिलाना है, लेकिन जितनी कर सकता हूं और जो कर सकता हूं वो मेरी। जबकि सभी पैसे वाले हैं और सामने वाला कितना भी नाराज हो जाए लेकिन ये अपनी बात मनवा लेते हैं कि नहीं, माँ भवानी का आपने जागरण कराना है, आप कराओ, पैसे मैं दूंगा। मतलब इनको बस मौका चाहिए किसी की भी मदद करने के लिए। और ये बहुत ही प्यारे इंसान है, जितने प्यारे ये इतना प्यारा इनका परिवार। जो धर्मपत्नी है वो भी बहुत पूजा पाठी है और इनके घर में शनि देव की पूजा होती है। ये मान लीजिए इनके गुरु हैं, ठीक है, अपने माता पिता के साथ रहते हैं। इनका एक छोटा बेटा है, ठीक, और एक बड़ी बिटिया है। बिटिया शादी लायक है, लेकिन अभी सीधा मैं आपको दिनेश जी के पास ही लेकर चलूंगा। ये जो दिनेश हैं ये जो फर्नीचर का काम कर रहे हैं, ये मानिए कि कई पीढ़ियों से इनके ये काम हो रहा है, तो इस व्यापार को घोट के पी रखा है इन्होंने। समझ रहे हो, मतलब मैं जिस भाषा में समझा रहा हूं शायद आप समझ पाएंगे, आसानी से समझ पाओगे, है ना। तो इस व्यापार के बारे में इन्हें पूरी नॉलेज है, कहाँ से लकड़ी आएगी, कितनी लकड़ी उठानी चाहिए, कौन से मौसम में कौन सी लकड़ी का व्यापार सही रहेगा, जिससे आपने ऑर्डर लिया है उसे कितने समय में पूरा करके देना चाहिए जिसकी वजह से उसके पास भी ये फर्नीचर साफ सुथरा और सही से पहुंचे, बारिश से बचने के लिए क्या क्या, मतलब बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस बिजनेस की इन्हें नॉलेज है। तो घाटा होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। घर बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है, आलीशान महल है। हम्म जब सब कुछ ठीक है नितिन, तो इनकी कहानी भेजी किसने और ये तीसरी शक्ति का क्या हिसाब किताब है इनके साथ, सब बताऊंगा धीरे धीरे। आप कहानी के अंदर एक बार आ जाओ, फिर मैं शुरू करूंगा। अभी आप इनके माहौल को समझ गए, इनके परिवार को समझ गए, इनके व्यापार को समझ गए, इनके मार्केट को समझ गए। होता क्या है कि ये इनकी दुकान पर तकरीबन 25-30 लड़के काम करते हैं। फर्नीचर बनाने वाले, फर्नीचर पे पॉलिश करने वाले, फर्नीचर को गाड़ी में चढ़ाने वाले, उतारने वाले, सभी को मिलाकर बता रहा हूं कि करीब 25 या 30 लोग मान लो, ठीक है। और ये सभी के साथ ऐसा व्यवहार करते हैं कि सभी इनके बच्चे हैं। किसी को तनख्वाह से पहले कुछ पैसे चाहिए, ले भाई पकड़। किसी को तनख्वाह में थोड़ा सा इजाफा चाहिए, थोड़ा सा इंक्रीमेंट चाहिए, ले भाई पकड़। किसी के घर में हारी है, बीमारी है, मैं ठीक कराता हूँ। मतलब इन्हें ये मानिए कि कभी भी कोई समस्या नहीं होने दे रही है।
और हर बार ये बोलते हैं कि इन्हीं से मेरा व्यापार है, चाहे वो मुझे लाकर चाय पिलाने वाला हो, चाहे वो मेरे लिए फर्नीचर बनाने वाला हो, चाहे वो बैंक से कैश लाने वाला हो, ये सभी मेरे बच्चे हैं और इनके बिना मेरा व्यापार चल ही नहीं सकता। बहुत प्यार करते हैं सभी से। और एक कमाल की बात बताऊं, इन सभी के लिए इनके घर से रोज खाना आता है। जो इनकी धर्मपत्नी है सभी का खाना भेजती हैं दोपहर का। और ऐसा नहीं कि उनके लिए कुछ अलग बन रहा है, इसके लिए कुछ अलग बन रहा है, ना ना ना, इन सभी का एक तरह का खाना आता है और सभी नीचे ज़मीन पर बैठकर ऐसे लाइन से खाना खाते हैं, सभी लोग एक साथ। तो ये माहौल ही अलग है। और जिस समय ये खाना खा रहे होते हैं, चाहे आप ग्राहक एक रुपये वाले हों, चाहे आप ग्राहक दस लाख वाले हों, उस समय ये व्यापार नहीं करते। दरवाज़ा बंद कर देते हैं अंदर से और हाथ जोड़ देते हैं कि खाने का टाइम है, हम बात ही नहीं करेंगे। इनमें से कोई भी नौकरी नहीं छोड़ना चाहता। अब ऐसी जगह से कौन जाना चाहेगा जहां का मालिक देवता रूप हो। और ये देवता रूप क्यों है? क्योंकि इस पर शनिदेव का हाथ है। अगले दिन की बात है, ये अपना घर से आते हैं, बहुत बड़ी गाड़ी है और जो इनकी गाड़ी चलाते हैं वो भी इनके साथ ही दोपहर में खाना खाते हैं। ठीक है, ये भी बड़े प्यारे इंसान हैं, लेकिन थोड़े से चुलबुले हैं, नटखट हैं। सेठ जी से कुछ भी बोल देते हैं और फिर हंसने लगते हैं। सेठ जी को इनका व्यवहार इतना पसंद है कि ये पहला इंसान है कि जिसके चुटकुले पर कोई नहीं हंसता, ये खुद सुनाता है, खुद ही हंसता है। तो वो भी एक अलग माहौल है। और ये जानबूझकर उससे बातें करते हैं कि भाई अच्छा तू वहाँ गया था तो वहाँ क्या हुआ, क्योंकि वो हर बात में कहीं ना कहीं कुछ मस्करी सी करते हैं, कुछ चुटकुला सा सुनाते हैं। अब होता क्या है कि अपनी दुकान के बाहर आकर रुके हैं और सेठ जी से कहते हैं और सेठ जी से कहते हैं अरे सेठ जी आज तो दुकान का शटर जादू से खुलेगा। तो इन्होंने कहा जादू से खुलेगा, मैं समझा नहीं। कह रहे क्योंकि चाबियां तो आप लाए नहीं। अब हंसने लगा वो खुद ही। सेठ जी कहते हैं अरे सच्ची में क्या मैं चाबी नहीं लाया? फिर कहता अरे मैं लेके आया हूँ ना। सेठ जी ने कहा किसी दिन ना भारी पड़ जाएगा तेरे को ये मजाक करना। उसने कहा अरे आपके अलावा मेरा है कौन जिससे मैं मजाक करूंगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपसे इस तरह से बातें करना। सेठ जी ने कहा चल एक काम कर, तू गाड़ी लगा ले, फिर चाय पियेंगे सब, मैं दुकान खुलवाता हूँ। अब शोरूम खुलता है, सभी लोग धीरे धीरे करके आ रहे हैं, लेकिन तीन जने नहीं आए हैं। अब सेठ जी चिंतित परेशान कि वो तीन कहाँ रह गए, क्या हुआ आज? आज तो बहुत सारे फर्नीचर पे पॉलिश होनी थी। उन्हें फ़ोन करते हैं तो पता पड़ता है कि तीनों की ही तबीयत खराब है। सेठ जी ने कहा कि भाई हाथ का जो कारीगर है अगर वो नहीं आएगा तो दूसरा उसके जगह काम करेगा तो बड़ी समस्या हो जाएगी। पहली बात तो वो हुनरमंद है, उन्हें पता है कितनी पॉलिश में कितना फर्नीचर पेंट हो सकता है, लेकिन कोई नया आएगा तो पेंट भी ज़्यादा ले सकता है, फर्नीचर भी ख़राब हो सकता है, नुकसान हो सकता है। और सेठ जी आज तक नुकसान का ना भी नहीं देखे हैं।
अब इन्होंने बाकी सभी से पूछा कि तुम में से कितने लोगों को पॉलिश अच्छे से आती है करनी। तो कई लोगों ने कहा कि सेठ जी इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत आराम से कर देंगे, लेकिन उनके हाथों में जादू है सेठ जी। कहते हैं मैं तो मानता हूँ ना, तभी मैं तुम सबसे कह रहा हूँ क्या तुम उनकी बराबरी कर सकते हो। कहते हैं ना ना ना, हम अपने काम में माहिर हैं, वो हमारी बराबरी नहीं कर सकते सेठ जी, तो हम उनकी बराबरी कैसे कर लेंगे। तो सेठ जी ने कहा अरे तुम यहाँ पर एक दूसरे की बराबरी वाली बात ना सोचो, क्या तुम कर सकते हो, क्योंकि मैं 900 सोफे का ऑर्डर उठा चुका हूँ। तो सब बड़े परेशान हो गए, 900? उन्होंने कहा और 4 दिन में डिलीवरी है इसकी, क्योंकि 100 जो हमने दिए थे उन्हें इतने पसंद आए हैं, वो अपने सभी होटल में इन सोफों को लगवा रहे हैं, तो मैं ऑर्डर उठा चुका हूँ, समस्या हो जाएगी बच्चों। अब सभी ने कहा कि मालिक आपको समस्या हो जाएगी, हम कब काम आएंगे, हम सब रात दिन एक करेंगे और वो 900 सोफे जो है ना सब कंप्लीट करेंगे। उन्होंने कहा 4 दिन हैं, 4 दिन में ऐसा नहीं कि उन 3 के आ जाने से मेरा काम पूरा हो जाएगा। मैं बस ये चाह रहा था कि आप 30 के 30 लोग मिलकर अपने साथ एक दो एक दो जने और ले आओ, 50 जने हो जाओ, सब मिलकर काम करेंगे, मैं भी यहीं रुकूंगा और ये 4 दिन में इस पूरे काम को ख़त्म करना है। तो सभी ने कहा कि ठीक है, हम कल अपनी जान पहचान के लोगों को लेकर आते हैं जिनका इस फर्नीचर की लाइन में हाथ साफ है। सेठ जी ने कहा ठीक है, लेकर आओ। अब इन्होंने सभी को ऑर्डर दे दिया है कि सब आ, अपने साथ किसी ना किसी को लेकर आइएगा, जो कि देखते हैं काम कैसे होगा। घर आते हैं, बड़े चिंतित हैं। तो इनके जो पिताजी हैं वो पूछते हैं बेटा क्या बात हुई है, आज परेशान है। तो उन्होंने बताया कि 4 दिन में 900 सोफे की डिलीवरी करनी है और मेरे पास लोग कम हैं। तो इन्होंने कहा कि जब तुझे पता है कि हमारे परिवार में 30 लोग हैं तो तुझे थोड़ा समय ले लेना चाहिए था। उन्होंने कहा समय तो मैं बाबूजी ले लेता, लेकिन वो जो मेरे 3 हीरे हैं ना वो छुट्टी पर हैं, उनकी तबीयत ख़राब है, और वो 3 इतने कमाल के हैं कि वो इतनी तेज़ काम करते हैं, मैं क्या ही बताऊं। वो 20-20 लोगों का काम अकेले कर देते हैं। तो उन 3 पर तो मुझे बहुत भरोसा था। अब मैंने बाकी सभी को बोला है कि सब अपने साथ किसी ना किसी को लेकर आओ, तो यहाँ थोड़ी सी मदद हो जाएगी। पिताजी ने कहा सही है, व्यापारी बुद्धि है, चल गई, ठीक है, हो जाएगा काम। अगले दिन सुबह सभी लोग अपने साथ किसी ना किसी को ला रहे हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं भी ला पाए। यहां देखिए मैं नाम बदल रहा हूं इस आदमी का, क्योंकि अगर मैंने नाम वो बोला तो यहां डिबेट शुरू हो जाएगी वीडियो के नीचे, रिलीजन पर आ जाएगी बात, आप समझ चुके होंगे। इनका नाम मैं रख देता हूं राजू। ये जो राजू हैं ये बोलते बहुत कम हैं, ठीक है, तो सेठ जी को देखते हैं, सिर झुका देते हैं। तो सेठ जी कहते हैं आप मैं पहचाने नहीं। तो वहीं पर एक कारीगर आया और वो कहता है कि मेरा नाम महेश है, आप मुझे कह रहे महेश बेटा तुझे अच्छे से जानता हूँ, ये तेरे साथ आए हैं, तू लाया क्या? हाँ सेठ जी आपने कहा था ना। कह रहे अच्छा ये क्या जानते हैं? कह रहे फर्नीचर का सारा काम जानते हैं, पॉलिश भी कर सकते हैं। तो मालिक एकदम खुश हो गए कि पॉलिश कर लोगे आप? उसने कुछ नहीं कहा, बस मुंह हिलाया। तो उन्होंने कहा कि ये बोलते क्यों नहीं है? कह रहे बहुत कम बोलते हैं ये। ठीक है कोई बात नहीं, तो बेटा आप पॉलिश पर लगो, ठीक है, और बाकी का काम सब लोग समझा देंगे। फिर इन्होंने अपना रजिस्टर खोला, काम करना शुरू कर दिया, लेकिन ये लगातार इन्हें देख रहा है, घूर रहा है एक तरह से सेठ जी को। तो सेठ जी ने इसकी तरफ देखा, पूछा बेटा कुछ कहना है? फिर उसने मना कर दिया, कुछ नहीं। सेठ जी ने कहा कि फिर जाओ अंदर काम करो। अब ये जो है काउंटर पर दोनों हाथ इस तरह रखकर सीधा खड़ा हुआ है। तो सेठ जी ने दोबारा पूछा, बात पैसों की हो या कुछ भी हो, अभी करो तुरंत करो, मैं वास्तव में बहुत ज़्यादा बिजी हूँ। वो अंदर चला गया। ये अजीब सा लगा व्यवहार। बाकी लोग और भी आए थे, लेकिन इस राजू के साथ दो जने और आए हैं। इन दोनों के नाम आप कुछ भी समझ लीजिए, लेकिन मेन किरदार ये राजू है। अब होता क्या है कि अगले दिन शनिवार है और ये बहुत बड़ी कमाल की बात है कि जैसे आपने देखा होगा कि मार्केट में व्यापारी या कभी-कभी घर पर भी शनि महाराज आते हैं ना, आपने देखा होगा, हाथ में उन पे दान पात्र होता है जिसमें आप दान दे सकते हैं, ठीक है, आप तेल चढ़ा सकते हैं, आपने देखा होगा ना। कभी भी इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। आप एक का सिक्का डालो, उसमें अपने आप को देखते हुए, ये तरीका होता है। और जय शनिदेव बोलो, फिर देखो कमाल कैसे होने शुरू हो जाते हैं। इनके जो शोरूम पर ये महाराज आ रहे हैं, ये पूरी मार्केट में सिर्फ तीन दुकान पर जाते हैं, मांग कर कभी नहीं खाते ये, सही है। और इसके पास आते हैं, खड़े होते हैं और फिर इसे ध्यान से देखते हैं, पूछते हैं बेटा समस्या है कोई? उन्होंने कहा ना ना कोई समस्या नहीं, आप कैसे हो, बहुत दिन बाद आए। और ये ऐसा नहीं है कि हर शनिवार आते हैं, कभी भी आ जाते हैं, दो तीन महीने में एक बार आ जाते हैं, ठीक है। कहते हैं हाँ मेरा चक्कर नहीं लगा, मैं शनिद्वार ही गया हुआ था, और तू ठीक है ना? उन्होंने कहा हाँ मैं ठीक हूँ। कह सच बता मुझे, कोई समस्या है? अगर कोई समस्या नहीं। कह समस्या है तो सही, लेकिन तू मुझे बता नहीं रहा है। इसने कहा नहीं नहीं कोई समस्या नहीं है, आप बड़े हैं मुझसे और कब से आ रहे हो, आप पिताजी के टाइम से आते हो, आपको पता है कि मैं झूठ कभी नहीं बोलता। उन्होंने कहा बेटा तू झूठ कभी नहीं बोलता और तू सब पर भरोसा बड़ी जल्दी कर लेता है, मुझे तेरा काउंटर पसंद नहीं आया।
बाकी शनिदेव कृपा करें। अब वो बस इतना बोलकर चले गए और आज ये मानिए कि इससे और कोई बात ही नहीं करी, वरना वो बहुत कुछ बताते हैं, इसको आगे के लिए थोड़ा सा ये मान लो कि गाइड कर देते हैं, कुछ ना कुछ इनकी बातों के इशारे आप समझ लो ना तो बहुत कामयाब हो सकते हो। अब उस दिन इन्होंने बहुत काम खींचा है, ठीक है, फर्नीचर बहुत, ये जो लंच का टाइम है ये भी इन्होंने आज फर्नीचर में ही इस्तेमाल कर दिया, कोई खाने पर नहीं गया, किसी ने कहा भी नहीं, और सब मेहनत कर रहे हैं और ये खुद फर्नीचर बनवाने में मदद कर रहे हैं। अब ये घर पहुंचे हैं हारे थके और अपने पिताजी से बोलते हैं कि आज बड़ी अजीब सी बात हुई है। उन्होंने कहा क्या बात हुई है? कह रहे आज महाराज आए थे, शनि महाराज, और उन्होंने ये बात बोली है कि तेरा मुझे काउंटर पसंद नहीं आया। अगर ऐसा बोला है तो क्या, किस वजह से बोला होगा उन्होंने? पिताजी ने कहा कि उनकी कभी भी कोई बात ऐसे ही नहीं होती, हर बात का कोई मतलब होता है। और बेटा अगर उन्होंने कहा है कि काउंटर तेरा मुझे पसंद नहीं तो इसे बदल दे, तो कहता है आप कैसी बात कर रहे हो, आपको ध्यान है कि जब आप बैठा करते थे शोरूम पर, ये काउंटर मैंने अपने हाथों से बनाया है, इससे मेरी भावनाएं जुड़ी हुई हैं, मैं इसे कैसे हटा सकता हूँ? तो उन्होंने कहा एक काम कर, फिर पूरे काउंटर को एक बार चेक कर। उन्होंने, मेरे पास समय नहीं है पिताजी, मुझे ऑर्डर पूरा करना है, मैं काउंटर वगैरह में अभी ध्यान नहीं दे सकता। उन्होंने कहा ठीक है, जैसी तेरी इच्छा। अब ये रात दिन मेहनत कर रहे हैं, इनके पास वही क्लाइंट आता है और वो क्लाइंट ऑर्डर कैंसिल कर देता है। ये बहुत परेशान होता है और बोलता है कि आप ऐसा कैसे कर सकते हो, आपने 900 सोफे का ऑर्डर दिया था ना हमें, हम तकरीबन 700 750 बनवा चुके हैं, आप ऐसे मना मत करो। उन्होंने कहा देखिए आज डिलीवरी थी, आपने करी नहीं, हमारे को कल अपना जो होटल्स हैं ये जो है इसमें बहुत बड़ा एक समारोह हो रहा है, बहुत बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, हमने कहीं और से अरेंज कर लिया, हमें ज़रूरत नहीं है, अब आप अपना देख लो कोई और। करे आप ऐसे कैसे कर सकते हो? करे कि अरे हमने आपसे 100 सोफे जो लिए थे उसकी तो पेमेंट कर दी ना, तो अब हमसे क्यों ऐसे बोल रहे हो? और ऐसा है आप मार्केट के किंग हो गए, लेकिन जब ज़रूरत पर आप काम ना कर पाओ ना तो किंग को जोकर बनने में देर नहीं लगती है। अब यहाँ पहली बार इनकी कोई बेइज्जती करके जा रहा है, वो भी इनकी दुकान पर खड़े होकर। इन्हें बहुत बुरा लगा ये। बाकी सब जितने भी लोग हैं जिन्होंने मेहनत करी और 750 सोफे बनाए, सबकी आंखों में आंसू आ गए अपने मालिक पर इस तरह की बात होते देख। लेकिन एक भड़क भी गया, उसने कहा कि आप मालिक से ऐसे बात नहीं कर सकते हैं, अरे आपको सामान नहीं लेना मत लो, लेकिन आप ऐसे कैसे बात कर लोगे? उन्होंने कहा ऐसा है, तू कारीगर है, कारीगर बना रहे, यहाँ मालिकों के बीच में मत बोल। अब यहाँ इनको क्रोध आ गया थोड़ा सा कि ये मेरा बच्चा है, आपको सामान नहीं लेना कोई बात नहीं, आपने मुझे एक बहुत अच्छी सीख दे दी, मैं सीख गया, लेकिन यहाँ आप गलती कर रहे हो, मेरे बच्चे से इस तरह से बात मत करो। आप आपको सामान नहीं चाहिए मत लो, आप कहीं और से ले लो, कोई बात नहीं, मुझसे गलती हुई है मैं भरपाई कर लूँगा, लेकिन बच्चों से ऐसे नहीं बोलोगे। अब वो आदमी बहुत उल्टा सीधा बोलकर यहाँ से चला गया। इसने सीधा अपने पिता को फ़ोन किया और बताया सारी बातें। वो कहता कोई बात नहीं बेटा, व्यापार है, उतार चढ़ाव होता रहता है, कभी मंदी कभी तेज़, ये भाई ग्राहक किस दुकान चढ़ जाए कोई नहीं कह सकता। अगर ऐसे सभी को पता चल जाए कि ग्राहक कब आएगा तो व्यापार करने का मज़ा ही क्या है। कोई बात नहीं, तू मेरा शेर है, शेर। अब इसके पिता ने इसे बहुत अच्छी अच्छी और भी बातें बोली जिसकी वजह से थोड़ी सी एनर्जी बूस्ट हो गई इसकी। इसने सभी को कहा कि एक काम करते हैं, ऑर्डर ना मिलने की खुशी में चलो समोसा जलेबी खाते हैं। सब लोग हंसने लगे कि सेठ जी क्या बोल रहे हो आप? कह रहे कोई बात नहीं, ऐसे ऑर्डर आते जाते रहते हैं, क्या हम खाना पीना छोड़ देंगे, जाओ चलो जलेबी लेकर आओ और समोसे खाएंगे सब लोग। अब सब लोग हंस रहे हैं कि सेठ जी को इतना भारी नुकसान हुआ है, लेकिन सिर्फ हम सबका दिल रखने के लिए ये देखो ये दिखा नहीं रहे हैं। वो दिन भी बीत जाता है। अगले दिन सुबह सुबह इनके शोरूम के बाहर वही आदमी खड़ा है, राजू। सबसे पहले क्यों आया, पहली बात तो ये। दूसरी बात, इसको मालिक बोल चुके हैं कि जो भी लोग एक्स्ट्रा आए थे उन्हें अब वापस जाने को बोल दो, लेकिन ये क्यों नहीं गया है। अब इन्हें बड़ा अजीब लगा कि जब आज किसी को बुलाया ही नहीं, सिर्फ वही लोग काम करेंगे जो पहले करते थे, तो ये क्यों आया। उससे पूछते हैं कि राजू आप क्यों आए हो? तो उसने कहा मालिक आपके काम करना है मुझे, मैं कहीं और नहीं जाऊंगा। उन्होंने कहा वो अच्छी बात है, लेकिन अभी यहाँ पर बेटा जगह नहीं है, जब हमें ज़रूरत होगी हम तेरे को बताएंगे। कह रहा पैसे मत देना, मुझे रख लो, मुझे यहाँ सबके बीच अच्छा लग रहा है रहना, मुझे आपका व्यवहार बहुत पसंद आया, मैं कहीं जाना नहीं चाहता। अब यहाँ इनका दिल बहुत नरम है, एकदम किसी पर भी भरोसा कर लेते हैं। फिर बोलते हैं कि बच्चे एक काम कर, तू आ जा चल, कोई बात नहीं, जो सभी को तनख्वाह मिल रही है तेरे को भी मिल जाएगी, मुझे कोई समस्या नहीं, लेकिन जो तूने बात बोली है ना सिर्फ उस वजह से रख रहा हूँ, वरना कारीगर की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर इस समय। उसने कहा कि कोई बात नहीं, आपका दिल बड़ा है, आपने मुझे जगह दी, लेकिन मैं सच में बिना पैसों के भी काम करूँगा आपके यहाँ। उन्होंने कहा ना बेटा, ऐसे हम किसी का एहसान नहीं लेते, चल आ जा। शटर खोला है, तभी इनके फ़ोन पर घर से फ़ोन आ गया कि एक ज़रूरी चेक है जो कि आपको साइन करना था, वापस आओ।
बड़े परेशान हुए लाला जी, कहते हैं कि एक काम करो तुम चेकबुक यहाँ भेज दो ना। उन्होंने कहा ना ना, यहाँ कोई आया हुआ है उसे देना है, अच्छा लगेगा कि हम पहले वहाँ पे आएंगे, तुम फटाफट आओ। अब इसने फिर से अपनी गाड़ी घुमाई, घर पहुँचे हैं, चेक साइन करके आए हैं। दुकान पर राजू है, ध्यान से सुनिएगा अब यहाँ से, ये वही राजू है, बाकी लोग भी आ रहे हैं। ये कुछ समय बीत गया, ठीक है, और इनके अब ऑर्डर कैंसिल होने शुरू हो चुके हैं। इनको तकरीबन पंद्रह दिन में वो नुकसान हुआ जो कि इनकी तीन साल की कमाई थी, पंद्रह दिन में। बड़ा परेशान हो रहा है ये। कोई समस्या नहीं थी इन्हें, शारीरिक बस थोड़े से भारी हैं और कोई समस्या नहीं थी, लेकिन अब थोड़ा सा बीपी भी इन्हें डिस्टर्ब करने लग रहा है। समस्या कुछ अजीब सी है और दुकान में पूजा पाठ करने के बाद भी मन की शांति नहीं है। थोड़े दिन और बीतते हैं। एक दिन ये सुबह जब अपने शोरूम पर पहुंचे हैं, दस बजे करीब इन्होंने शोरूम खोला है और बारह बजे घर आ गए। सभी ने पूछा तुम्हारी तबीयत ठीक है? उन्होंने कहा तबीयत ठीक है, लेकिन मेरा मन नहीं कर रहा दुकान पर बैठने का। शोरूम पर बड़ा अजीब लग रहा था तो मैं घर आ गया। पिताजी ने इसका माथा देखा और कहते हैं कि तबीयत तो तेरी ठीक है, लेकिन तू पहली बार ऐसा कर रहा है कि व्यापार को छोड़कर घर पर बैठ रहा है। उसने कहा मेरा मन नहीं है और मैं तो सोच रहा हूँ ये व्यापार ही बंद कर दूँ। ये थोड़े से चिंतित हुए और बोलते हैं कि अगले दिन मैं तेरे साथ चलूँगा और कल शनिवार है, एक काम करेंगे, बाबा के दर होते हुए जाएंगे और मंदिर के बिना अब तू दुकान नहीं जाएगा, ठीक है, पहले जा बाबा के सामने, मतलब शनि महाराज के सामने, और शनिदेव को बता अपनी जो भी समस्या है, तभी तू यहाँ से बाहर निकलेगा। उसने कहा कि मुझे किसी मंदिर जाना नहीं है और मेरे को जो समस्या लगेगी उसका सॉल्यूशन मैं खुद ही देख लूँगा, शनिदेव थोड़ा ना कुछ करते हैं। जैसे ही इसने ये बात बोली है, पिता ने कहा कि बेटा सौ परसेंट दुकान पर कोई समस्या है और दुकान पर किसी को तूने रखा है क्या, कोई नया? उसने कहा कि हाँ रखा है, लेकिन उससे तुम्हें क्या दिक्कत है? अपने पिता को पहली बार उल्टा जवाब दे दिया, क्योंकि जब आपके इर्द गिर्द नेगेटिव एनर्जी आ जाती है तो उसका जो ऑरा होता है, उसका जो हाँ, कैसे समझाऊं, उसका आसपास होना बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन ले आता है। सबसे पहले आपका व्यवहार चिड़चिड़ा हो जाना, दूसरा शारीरिक कोई समस्या, कभी हेडेक है, कभी बॉडी में पेन है, कभी आंखों में ज़्यादा जलन दर्द या कुछ भी और भी समस्या, ठीक है। और अगर उस शक्ति को ढंग से पहचानना ही है तो जब आप पानी पीते हैं तो गले पे भी लगता है, और बहुत सारी और भी हैं, वो मैं यहाँ डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक है। लेकिन इनके पिता कुछ कुछ समझ रहे हैं कि दुकान पर कोई ना कोई समस्या है या इसके साथ है।
तो अब मैं लगातार इसके साथ थोड़े दिन दुकान पर जाऊंगा। ये वृद्ध हैं लेकिन स्वस्थ हैं। अगले दिन सुबह अपने बेटे को जब जगाते हैं तो ये आज जाने के मूड में नहीं है कि मुझे नहीं जाना। उन्होंने कहा बेटा जाना तो पड़ेगा, अब चाहे तू मेरी जिद समझ ले या कुछ भी समझ ले, फटाफट से जा, नहा धो के आओ और मुझे मंदिर लेकर चल। उन्होंने कहा बाहर गाड़ी खड़ी है ना, जाओ ले जाओ, मुझे क्यों जगह। उन्होंने कहा नहीं, मैं अपने बेटे के साथ जाना चाहता हूँ, क्या तू इतना नहीं कर सकता मेरे लिए? इसने कहा अरे आप मानते नहीं हो कभी कभी पिताजी, अच्छा चलो मैं आ रहा हूँ। उन्होंने कहा ना, नहा कर आ और मंदिर में मेरे साथ अंदर जाएगा। इसने कहा मतलब आप जिद कर रहे हो, मैं चल तो रहा हूँ गाड़ी लेकर। उन्होंने कहा ना, गाड़ी का क्या ड्राइवर नहीं हमारे घर में, लेकिन तू चलेगा। पिता की जिद है, बेटा इतने समय से इनका आदर कर रहा है तो तीसरी शक्ति इनका निरादर करा नहीं पा रही। ये मान लीजिए कि शनिदेव अभी इनके साथ ही हैं। अब ये नहा धोकर आता है, तैयार होता है, गाड़ी में बैठता है और बाबूजी से कहता है कभी कभी आप बच्चों वाली हरकतें कर देते हो, जिद कर रहे हो, अरे मेरा मन नहीं था उठने का, जाने का, व्यापार मैं मेरा मन नहीं था, आप ज़बरदस्ती ले आए। कह रहे अब नहा लिया ना, अब एक काम करेंगे, मंदिर से सीधा दुकान चलेंगे, मैंने चाबी ले ली है। उसने कहा अरे इतनी सुबह कौन जाता है? कह रहे मैं जाता हूँ। तू जाता होगा ग्यारह बजे, भाई मैं तो आठ बजे जाकर शटर उठा देता था। कह रहे अरे बाबूजी जितने भी लड़के हैं वो सब दस साढ़े दस बजे के बाद आते हैं, इतनी जल्दी जाकर हम क्या करेंगे? तो उन्होंने कहा हम साफ सफाई करेंगे। अरे दुकान में पूरे शोरूम में आप सफाई करोगे, कैसी बातें कर रहे हो? कोई बात नहीं बेटा, मैं तो आज करूंगा, तू मेरे साथ चल पहले मंदिर। शनिदेव के सामने आते हैं, दोनों हाथ जोड़ते हैं और ये जो पिताजी हैं ये बोलते हैं कि बाबा इस पर थोड़ा ध्यान दो, लड़का मुझे परेशान लग रहा है और कुछ ऐसा लग रहा है कि आसपास इसके कुछ है, आप देखो ज़रा, कुछ ऐसा बोला। और इनसे बोलते हैं कि तेरे साथ जो समस्या बोल दे। कहता है कि बाबा मेरे पे कोई समस्या नहीं है, जो बाबूजी कह रहे हैं उनकी सुन लो, ठीक है, मेरे पे कोई समस्या नहीं, मैं तो खुश हूँ। इसे अभी पता ही नहीं है कि इसके साथ क्या समस्या है। अब बाबूजी और ये दोनों दुकान पर पहुंचे हैं और ये मानिए कि आधे घंटे में किसी के आने से पहले शनि महाराज आ जाते हैं। ये वक्त है ही नहीं इनके आने का, लेकिन जैसे ही आते हैं दोनों अपनी गद्दी से खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि महाराज आप इस समय, जय शनि महाराज। उन्होंने कहा जय शनि महाराज, और बाबूजी कैसे हो? उन्होंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ और बहुत समय बाद आज शोरूम पर आया था और आपके दर्शन हो गए, बहुत ही अच्छा लग रहा है। कह रहे मैंने तुम्हारे बेटे को समझाया था, इसकी समझ नहीं आ रही है, मैं तुम्हें भी बता देता हूँ, मुझे तुम्हारा ये काउंटर पसंद नहीं है, ये तुमने जो रखा हुआ है ना बेटा हटा लो, नहीं तो कुछ अभी उतार चढ़ाव हुआ है व्यापार में।
कह रहा कि आपको कैसे पता? कहता बेटा मेरे को तो बहुत कुछ और भी पता है, तभी मैं बार बार बोल रहा हूँ ये काउंटर पसंद नहीं है मुझे तुम्हारा, और अगर अब भी समझ नहीं आ रही ना तो कुछ दिन में घर में मातम बन जाएगा, फिर मत कहना कि मुझे बताया नहीं था, बंद हो जाएगा ये। अब जैसे ही उन्होंने बोला ना शोरूम की तरफ देखकर कि बंद हो जाएगा ये, पिताजी बोलते हैं कि आप सीधी सीधी तरीके से बताइए ना क्या समस्या है, क्या है यहाँ पर काउंटर पे, आपको क्यों नहीं समझ आ रहा, क्यों पसंद नहीं आ रहा? तो मेरे बेटे ने अपने हाथों से बनाया था। कह रहे मत मानो, मैं जितना देख सकता हूं, जितनी मुझे अनुमति होती है मैं उतना ही बताता हूं, सभी कुछ बता दूंगा तो मैं भगवान नहीं बन जाऊंगा? हैं, आप कैसी बातें करते हो? इतने में आपको सब्र नहीं हो रहा है ना? मैं चलता हूं, और मैं अब तभी आऊंगा जब तुम लोग मुझे बुलाओगे, मैं नहीं आऊंगा अब, क्योंकि तुम मेरी बात को मजाक समझ रहे हो। शनिदेव कृपा करें अब तो। और ये बोलकर चले गए। घर से फोन आता है माताजी का और कहती हैं कि आप अभी तक मंदिर से आए क्यों नहीं? मतलब दिनेश के पापा को फोन आया है, दिनेश की मम्मी का। तो कहते हैं कि हम तो यहाँ से शोरूम आ गए। उन्होंने कहा आपने ना अपनी दवाइयाँ खाई हैं, ना तुम दोनों खाना खा कर गए हो, क्या कर रहे हो शोरूम पर? उन्होंने कहा कुछ नहीं है, ऐसे साफ सफाई। तो उन्होंने कहा ना तुमने दवाई खाई है अपनी, ना खाना खा कर गए हो, कर क्या रहे हो दोनों शोरूम पर? उन्होंने कहा साफ सफाई कर रहे थे और थोड़ी बात करनी थी किसी से, मैं आ रहा हूँ। अब इन्होंने दिनेश से कहा कि तू एक काम कर, तू यहाँ शोरूम पर रुक, मैं जा रहा हूँ। उन्होंने कहा हाँ आप जाओ, घर जाओ। ये घर पहुंचे हैं तभी शोरूम से फोन आ गया किसी का कि सेठ जी गिर गए हैं और इन्हें लेकर हम हॉस्पिटल जा रहे हैं। दिनेश के पिता बड़े चिंतित हो गए कि गिर गए हैं, कहाँ, कैसे, क्या हुआ था? कह रहे कुछ नहीं, इन्होंने बस अपने छाती पर इस तरह से हाथ लगाया और बोल रहे कि बहुत दर्द हो रहा और गिर गए। अब ये सभी लोग भागते हुए सीधा पहुंचे हॉस्पिटल। डॉक्टर ये बोलते हैं कि इनको दिल की समस्या कब से है? तो पिताजी बोलते हैं कि इन्हें कोई समस्या नहीं है। कह रहे कि ये सही समय पर यहाँ पर आ गए हैं, वरना मैं कैसे कहूँ आपसे, आप समझदार हैं। कह रहे मेरे बेटे को दिल की समस्या कोई नहीं, इसे तो कुछ भी नहीं है, कभी कभी हाँ बीपी ऊपर नीचे हो जाता है, बाकी तो इसे कोई शुगर नहीं, कुछ भी नहीं है इसे तो। अब डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं मान ही नहीं सकता, और हाँ भाई साहब से कहें कि व्यापार किसी और को हैंड ओवर करिए, ठीक है, ये बैठने लायक नहीं है, क्योंकि अगर थोड़ी बहुत भी टेंशन हुई ना तो समस्या हो जाएगी, बहुत गंभीर हो जाएगी, आप मानो मेरी बात बाबूजी। उन्होंने कहा ये शोरूम पर कब से बैठ रहा है और कैसी कैसी समस्या, कैसे कैसे उतार चढ़ाव आए व्यापार में, इस पर कोई आप कैसे बोल सकते हो कि इसकी दिल की समस्या हो रही है? कह रहे कि मैं देख रहा हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मुझे आप झूठा साबित करोगे? कहते हैं नहीं नहीं डॉक्टर साहब, आप जो कह रहे हो सब कुछ ठीक है, अब हमें करना क्या है? तो डॉक्टर साहब बोलते हैं कि अगर सब कुछ आप ठीक देखना चाहते हो तो पंद्रह बीस दिन भाई साहब को घर रखिए, व्यापार से थोड़ा दूर रखिए, इनके ऊपर किसी भी तरह का कोई लोड नहीं आना चाहिए, कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी भी स्ट्रेस इनकी जान ले लेगी, आपको सीधे तरीके से बता दिया मैंने बाबूजी। कहते हैं ठीक है, ऐसा ही होगा, हम इसे व्यापार पर मतलब शोरूम पर नहीं जाने देंगे।
अब जब ये हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होता है, घर आता है, चिंतित है, परेशान है, व्यापार को भी लेकर और घर परिवार को भी लेकर कि ये सब हुआ तो कैसे हुआ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। तभी एक क्लाइंट का फ़ोन आता है, वो इन्हें बहुत ज़बरदस्त बढ़िया वाला ऑर्डर देता है। सारी समस्याएं एकदम से दूर हो गई। ठीक है, दिमाग में बहुत सारे बातें आ रही थी कि कहीं किसी ने दुकान पर कुछ करवा तो नहीं दिया, शोरूम में कहीं कुछ इस तरह का प्रकोप तो नहीं आ गया तीसरी शक्ति का, महाराज ने ऐसा बोला तो क्यों बोला, क्या क्या, सब कुछ हट गया क्योंकि इन्हें बड़ा ऑर्डर मिल गया है। हाँ, अब इस ऑर्डर को लेकर इन्होंने बाकी लोगों को जिनसे इस ऑर्डर को कंप्लीट कराना था काम दे दिया। समझ रहे हो? ठीक है, उन्होंने काम शुरू कर दिया, इन्होंने उसकी थोड़ी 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 पेमेंट कर दी। दो दिन बाद उस आदमी के घर में कोई समस्या हो गई जिसकी वजह से उसे अपने व्यापार में घाटा हुआ। हम्म ऑर्डर कैंसिल करना पड़ गया। इसने उनकी पेमेंट कर दी थी दिनेश ने, वहां से माल तैयार हो चुका है, इसका गोदाम पहले ही भरा हुआ है और जो स्टॉक बनवाया था वापस आ गया। यह बहुत बड़ा झटका था इसके लिए, लेकिन इसके पिताजी ने इसे बताया नहीं। उन्होंने कहा हाँ हाँ सब कुछ सही चल रहा है, बस उसने पेमेंट के लिए बोला कि दो महीने लगेंगे। इसने कहा कोई बात नहीं, पेमेंट के लिए कोई बात नहीं बाबूजी, सब कुछ ठीक है ना? उन्होंने कहा सब कुछ ठीक है, तू टेंशन मत ले, तू घर रह। कहा घर पर मैं पड़े पड़े बोर हो रहा हूँ, कल मैं सोच रहा हूँ दुकान चला ही जाऊँ क्योंकि बिना शोरूम को देखे ना मन नहीं लग रहा। तो कहता अरे लाला जी आप आराम से लेटिए, मैं तुम्हारा पिता हूँ, मैं जब कहूँगा जब जाएगा। कहते हैं अरे आप मेरे साथ चलो ना। उन्होंने कहा ठीक है मैं चलूँगा। कमाल की बात देखिए, आज फिर से शनिवार है, दोनों आए हैं और यहाँ ये दोनों अब उनका इंतज़ार कर रहे हैं। उन्होंने कहा था कि तुम मुझे याद करोगे मैं आऊँगा, तो ये बार बार बाहर झांक कर देख रहे थे दोनों जने, कभी इधर से देख रहे हैं, कभी बाहर जाके इधर से देख रहे हैं कि वो कहीं दिख जाएं, शनि महाराज दिख जाएं। तभी मोड़ से आवाज़ आती है, मुझे ढूंढ रहे हो क्या? आ रहा हूँ, तुम्हारे पास ही आ रहा हूँ। अब ये दोनों हाथ जोड़ के उनके सामने खड़े होते हैं और बोलते हैं कि कोई भी बात है तो आप हमें बताओ। उतार चढ़ाव ऐसा हो रहा है व्यापार में कि मैं पंद्रह दिन से घर पड़ा हूँ, मैं हॉस्पिटल एडमिट हो गया था और मेरा मन नहीं लग रहा व्यापार में। और मैं आपको सच बताऊं तो मुझे कुछ दिन से दुकान में अजीब सी बदबू भी आती है। मैं बहुत सारी अगरबत्ती धूप बत्ती जलाता हूँ, बहुत सारा स्प्रे करता हूँ, लेकिन ये बदबू जाती नहीं है। उन्होंने कहा तेरे पूरे शोरूम में कहीं बदबू नहीं है तेरे काउंटर के अलावा। मैंने तेरे को पहले दिन बोल दिया था लेकिन तेरी समझ नहीं आई। तूने दुकान पर किसी को रखा है? मैंने कहा हाँ बहुत लोगों को रखा और बीच में तो बहुत सारे लोग आए थे। कह रहे वो अभी भी है।
तेरे शोरूम में वो अभी भी है, इस समय भी। और इस वक्त इनके शोरूम में वो सभी लोग आ चुके हैं, वो जो तीस बच्चे काम करते हैं सभी आ चुके हैं। उन्होंने कहा नहीं मेरे शोरूम में तो सभी हैं इस समय, लेकिन आप क्या बोल रहे हो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा हमें। उन्होंने कहा तेरा काउंटर जो है मुझे पसंद नहीं है, मैंने कई बार बोला है। अरे तू उठाकर बाहर क्यों नहीं फेंक देता है? इसमें कोई ना कोई समस्या है, दिक्कत है। हाथ जोड़ रहा हूं, घर में तुम परेशान हो जाओगे अभी भी इससे बाहर नहीं आए तो, और इसका कोई फिर तोड़ नहीं हो पाएगा। वो तो तुम पर शनि देव की कृपा है, मैं साफ साफ बोल सकता हूं, इसीलिए तुम बच रहे हो उससे जो कि इस काउंटर के साथ है जुड़ा हुआ। इससे ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, बाकी तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। और जब तुम ये काउंटर हटा चुके हो ना, तब मुझे याद करना। अब अब मैंने आना ही नहीं है, क्योंकि ये मेरा नहीं, ये शनिदेव का अपमान हो रहा है। तो उन्होंने कहा आप ऐसे ना बोलो, शनिदेव के लिए हम इस काउंटर को अभी बाहर फेंक देंगे। आप कह रहे कि नहीं, तुम नहीं कर पाओगे, और जब तक नहीं कर पाओगे जब तक वो नहीं चाहेगा जो इस शोरूम के अंदर मौजूद है। वो बोलकर बस इतना चले गए। तभी इनके जो पिताजी हैं वो कहते हैं सभी से, तीन चार जो इनके कारीगर हैं कि बेटा इधर आओ, सारी फाइल वाइल निकाल कर पीछे रखो और ये काउंटर को एक काम करो, पूरे को साफ करो, ठीक है, इसमें पॉलिश करवानी है। उन्हें क्या बताना है कि क्या करना है क्या नहीं करना। कह रहे बाबूजी अभी तो साफ लग रहा है। कह रहे बोला है ना कि इस पर पॉलिश होगी, इसे दोबारा से ठीक करके बनाएंगे, ठीक है, इसे खोलो, पूरा काउंटर अलग करो। अब जब उन्होंने सभी फाइलें वगैरह हटानी शुरू करी तो दराजें वगैरह जो थी वो सब निकाल रहे थे, लेकिन एक जो दराज थी वो रुक गई, अटक गई, वो खुल नहीं रही थी। तभी वो आता राजू, जिसका नाम मैंने राजू कर दिया है, वो कहता बाबूजी मेरे को चाय पीनी है, दस रुपये दे दो। उन्होंने कहा बेटा ले, पैसे दिए उसे कि जा चाय पी के आ। अब इन्होंने कोशिश करी, वो आखिरी वाली दराज नहीं खुल रही है, बार बार कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो खुल नहीं रही है। तो कहते हैं कि ये दराज में चाबी लगाई है क्या, मतलब ताला है क्या? तो इसने दिनेश ने कहा नहीं बाबूजी, मेरी तो किसी भी दराज में कोई चाबी नहीं, मेरे तो गले में भी ताला नहीं है। मैंने कहा नहीं, फिर ये खुल क्यों नहीं रहा? कहीं ऐसा लग रहा है कि ये बंद करा हुआ है किसी ने। अरे इस पर कील ठोक रखी है साइड में देखो। उन्होंने कहा कील क्यों ठोकी है तूने दराज बंद करने के लिए? कहता बाबूजी मैं क्यों करूंगा। करे एक काम करो बच्चों, कील निकाल के बाहर करो और दराज बाहर निकालो इसे। कीलें ठोक रखी थी उसमें बहुत सारी, ठीक, उन सभी कीलों को बाहर करवाया गया। दराज जब खोली है तो उसमें किसी ने कुछ कर रखा था। मैं साफ सीधे शब्दों में बोलता हूं, कोई टोटका था।
अब ये दोनों देखकर डर गए और बाकी सभी बच्चे भी डर गए, जितने भी मतलब वहां कारीगर हैं सब देखकर डर गए कि ये क्या था और किसी को समझ नहीं आ रहा ये हुआ तो हुआ कैसे। इनके दुकान में कोई कैमरे वगैरह नहीं लग रहे। शोरूम बहुत बड़ा है, लेकिन बस ये मानिए कि इन्होंने लगवाना सही नहीं समझा कि बाकी लोगों को लगेगा कि अब सेठ जी को हम पर भरोसा नहीं रहा, इसलिए इन्होंने लगाया ही नहीं। अब दुकान में सब लोग हैं सिर्फ राजू को छोड़कर। तभी इनके पिताजी बोलते हैं कि राजू को बुलाकर लाओ जरा, कुछ पूछना है। बाहर जाकर देखते हैं किसी भी चाय की टपरी पर राजू नहीं है। वो जिस काम को आया था वो काम तो वो कर गया था, लेकिन इनकी नज़र में आ गई ये चीज़। जब वो जो बच्चे गए थे देखने के लिए, मतलब कारीगर, राजू को आकर कहते हैं कि राजू तो नहीं मिला बाबूजी, लेकिन इसका क्या करना है ये जो है। कह रहे कोई बात नहीं, ऊपर वाले का नाम लो, शनिदेव का नाम लो, ठीक है, अभी हम सभी लोग मिलकर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे और ये हम सबका कुछ नहीं बिगाड़ेगा। तभी आते हैं शनि महाराज जो थे, वो कहते हैं कि आपको काउंटर अब पसंद आ गया? शनि महाराज इनसे पूछते हैं। वो दोनों खड़े हो जाते हैं, कहते हैं कि आपको कैसे पता? कहते हैं बेटा मैं तो बहुत दूर से देख लिया था, इसीलिए मैं तुम लोगों को बताने आया था। कब से जुड़ा हुआ हूं तुम लोगों से, मैं उनका ये मान लो सेवक हूं, उनके किसी भक्त पर कोई समस्या है तो मैं इर्द गिर्द आकर थोड़ा सा कुछ बता जाता हूं, मैं सिर्फ ऐसे ही नहीं आता। ला मुझे दे दे, मुझे पता है क्या है, ला मुझे दे दे। उन्होंने कहा मतलब इसे हम छू दें? कहते हैं कि इसके आसपास, कह रहे अरे बच्चे शनिदेव का हाथ है तुम दोनों पर, तू उठा कर दे मुझे, घबरा मत। अब उन्होंने जब ऐसा बोला तो पिताजी ने जैसे ही उसको हाथ लगाने वाले थे तभी इनके बेटे ने कहा, दिनेश ने, कि आप मत करो मैं करता हूँ। अब इसने उसको जैसे ही छूने लगे इसने रोक दिया, जो शनि महाराज थे इसने रोक दिया इन्हें। बोलते हैं कि बच्चे मन में डर है, जिस दिन मन में डर ना हो और सिर्फ मन में शनिदेव हो ना, उस दिन से इनका तुम पर कोई असर नहीं होगा। अरे जो गलत कर रहा है उसके साथ तो आगे गलत होना ही है, ठीक है, लेकिन तुम डरो मत, रुको, मन में जब ये डर ना हो तब ये काम करना, हटो। वो आते हैं, खुद उठाते हैं और अपने झोले में रख लेते हैं उसे, कहते हैं बाबा भली करेंगे। तो ये शनि महाराज जो होते हैं ये कहते हैं कि आपकी ये समझिए समस्या टल गई है, कहीं ना कहीं जो अड़चने थी वो बाकी दूर हो जाएगी, एक बार बाबा के दर्शन करके धन्यवाद कर देना। उन्होंने कहा अरे हम तो बाबा के बगैर कुछ है ही नहीं, हम घर पर भी रोज आस लगाते हैं कि बाबा आज चमत्कार करेंगे, बाबा हमें इस समस्या से बचाएं। करें बाबा की वजह से ही बचे हो तुम अभी तक। और इस राजू को ढूंढने की कोशिश मत करना, क्योंकि ये भेजा था किसने वो मैं नहीं बता सकता, कुछ हमारी भी सीमाएं हैं जिसे हम नहीं लांग सकते। तो बच्चे जो होना था हो गया, इससे आगे सब बाबा भली करेंगे।
अब सभी ने एक साथ बोला जय शनिदेव। और फिर उसके बाद ये जो महाराज हैं शनि महाराज, ये वहाँ से उसके साथ चले गए। कुछ जल देकर गए थे इन्हें, जैसा कि इन्हें बोला कि हर शनिवार इसको अपनी दुकान में छिड़कना है, अपने शोरूम में गंगा जल। और कभी भी कभी भी किसी को भी अपने शोरूम में रखने से पहले बाबा से अनुमति ज़रूर ले लेना। अगर बाबा से तुम पूछोगे उन पर भरोसा करके, तो वो दुकान पर रुकेगा हटेगा, ये बाबा देख लेंगे। अच्छा हाँ, यहाँ आपको मैं एक चीज़ बता दूं, उसके बाद से अब इनका समय वास्तव में बेहतरीन है। आज भी ये अपने उसी मुकाम पर हैं जिस पर मैंने कहानी के शुरुआत में आपको बताया था, मार्केट के किंग हैं। लेकिन वो जो स्थिति आई थी और बाबा बीच में नहीं आते तो पता नहीं कहाँ से कहाँ आने वाले थे लोग। खैर, कहानी में आज इतना ही। कहानी आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, कमेंट में लिखिएगा जय शनि महाराज, जय शनि देव और आपका नाम आपकी जगह। मैं कभी आपको ये नहीं कहता कि आप मेरी कहानियों पर भरोसा करो, लेकिन जो भेजता है उसकी भावनाओं का बस सम्मान करो। Thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा आपसे एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, धन्यवाद।